नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज पीआर और मैं हूँ प्रीति। Railway में नौकरी का फर्जी नियुक्ति पत्र रबड़ी की तरह बट रहा है। अगर आपके पास भी ऐसा कोई ज्वाइनिंग लेटर है तो उसके बारे में जांच कर ले, क्योंकि ये फर्जी भी निकल सकता है। हम ये इसीलिए कह रहे हैं क्योंकि इसी तरह का आज एक मामला निकल करके सामने आया है, जहां बिहार के चार युवक रांची डीआरएम कार्यालय पहुंचे। उन्हें पूर्व मध्य रेलवे हाजीपुर जोन का नियुक्ति पत्र मिला हुआ था। जब नियुक्ति पत्र की जांच की गई तो ये पूरी तरीके से फर्जी निकला और उन चार युवकों को उल्टे पैर घर वापस आना पड़ा। बता दें कि इस तरीके का फर्जीवाड़ा का खेल बिहार में आए दिन सामने आता है और इसके शिकार कई युवा बन भी जाते हैं। बता दें कि ये चार युवक जब रांची डीआरएम प्रदीप गुप्ता से मिले तो उन्होंने बताया कि ये ज्वाइनिंग लेटर फर्जी है। उन्होंने कहा कि rrb के नाम का उपयोग कर हाजीपुर रेलवे जोन के नाम से फर्जी नियुक्ति पत्र लेकर के दक्षिण पूर्व रेलवे के रांची रेल डिवीजन में योगदान के लिए भेजा गया। यह पूरी तरीके से फर्जी है। ऐसे फर्जीवाड़े से युवकों को बचना चाहिए। यहाँ आकर के सच्चाई का पता चला तो वे सारे युवक उल्टे पैर लौट गए। आपको बता दें कि यह पहली घटना नहीं है। बिहार में पहले भी रेलवे का फर्जी नियुक्ति पत्र बांटने का मामला सामने आता रहा है और युवकों से लाखों रुपए की ठगी होती रही है, लेकिन रेलवे की ओर से कोई कार्रवाई नहीं की जा रही। रेलवे का विजिलेंस विभाग भी सोया हुआ है। हाजीपुर रेलवे जोन के पर्सनल विभाग के चीफ से चीफ के नाम से नियुक्ति पत्र निकाला गया। रेल मंत्रालय का फर्जी लोगों तक उपयोग किया जा रहा है। लेटर में rrb का नाम उपयोग किया जा रहा है, लेकिन डीआरएम ऑफिस से युवकों को बिना ठोस पूछताछ के छोड़ दिया गया। रांची रेल डिवीजन के हिसालांग हॉल्ट में क्लर्क के पद पर युवक मोहम्मद इजहार अहमद को ज्वाइनिंग लेटर दिया गया। इसके साथ ही तीन और युवक योगदान देने आए। ज्वाइनिंग लेटर 2 दिसंबर 2021 को निकला और रिपोर्टिंग डेट 28 फरवरी से 15 मार्च 2022 दी गई थी। आपको बता दें कि बिहार के कई सारे युवक इस झांसे में आ जाते हैं। उन्हें rrb की तरफ से फर्जी रेलवे का ज्वाइनिंग लेटर भी मिल जाता है और इस आस में वो बैठे रहते हैं कि अब उनकी ज्वाइनिंग हो जाएगी, लेकिन जब वो अपना योगदान देने कार्यालय पहुंचते हैं तब उन्हें पता चलता है कि उनका ये लेटर तो फर्जी निकला। आए दिन बिहार में ऐसे कई सारे मामले सामने आते रहते हैं जहां युवकों से लाखों रुपए की ठगी करके ये ठग उन्हें फर्जी नियुक्ति लेटर दे देते हैं और युवक इनके झांसे में भी आ जाते हैं। ठीक इसी तरह का मामला आज भी निकल करके सामने आया है। अब रेलवे विभाग इस पर क्या कुछ कार्रवाई करता है वो देखना खास हो जाएगा। अब बने रहे न्यूज पीआर के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर भी करें। धन्यवाद।